श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आज जो उपाय हम आपके लिए लेकर आए हैं वह शिवमहापुराण कथा से लिया गया है। यह संवाद माता पार्वती और महादेव के बीच में हो रहा है। बैसाख माह की महत्वता का वर्णन करते हुए महादेव माँ पार्वती से कहते हैं, बैसाख माह में जो भी व्यक्ति मुझे एक बेल का फल समर्पित करता है तो उसके जीवन में क्या-क्या पुण्यों का परिणाम मिलता है। बैसाख माह में मात्र एक बेल का फल समर्पित कर देने पर हजारों अश्वमेध यज्ञ का पुण्य हमको प्राप्त हो जाता है। उस बेल का फल चाहे किसी भी शिवलिंग पर चढ़े, चाहे वह गंगा जी के जल से निकला हो, नर्मदा जी के जल से निकला हुआ नर्मदेश्वर शिवलिंग हो या किसी भी तरीके का शिवलिंग हो, वह बेल का फल चाहे यमुना के तट के कंकड़ शंकर पर चढ़े, चाहे सरयू नदी के तट पर कंकड़ शंकर पर चढ़े या किसी भी तरीके के शिवलिंग पर चढ़े, यदि बैसाख माह की किसी भी दिन कोई भी व्यक्ति मेरे ऊपर बेल का फल चढ़ाता है तो वह इस बेल का उपयोग अपने किसी भी काम में ले सकता है। इस बेल के फल का एक उपाय शिवमहापुराण में बताया गया है, जो कि इस प्रकार है। इस बेल को आप अपने घर ले आइए। बैसाख माह में जो शिवलिंग पर चढ़ा हुआ बेल का फल रहेगा उसे आप अगले माह बैसाख के बाद जो महीना आएगा उसे आप अपने घर ले आइए। उस बेल के फल का गूदा निकाल लीजिए और उसको सुखा लीजिए। इस सूखे हुए गूदे को ऐसे किसी भी रोगी व्यक्ति को दीजिए जिसको पेट में किसी भी तरीके की प्रॉब्लम हो, किसी भी तरीके की बीमारी हो या पथरी की प्रॉब्लम हो। इस सूखे हुए फल को रोगी को लगातार सात दिन देना है। सात दिन ख़त्म होने पर रोगी को अपनी बीमारी में आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। यह उपाय हमको स्कंद पुराण, शिवमहापुराण में देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा एक और उपाय पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने बताया है, जो कि जिसका वर्णन हमको नर्मदा पुराण, शिव पुराण, स्कंद पुराण, इन सब पुराणों में देखने के लिए मिलता है। वो इस प्रकार है। यह उपाय भी आपको बैसाख माह के किसी भी दिन को करना है। बैसाख माह में चढ़े हुए बेल के फल को ले आइए। जब बैसाख का माह ख़त्म हो जाएगा तो उस बेल के फल को जब आप घर ले आएंगे, उस बेल के फल को अंदर के गूदे को सुखा लीजिए।
उस सूखे हुए बेल के फल का जो गूदा है उसको अग्नि देकर जला लीजिए और उसकी भस्म बना लीजिए। उस भस्म को छान कर अपने घर पर रख लीजिए। आप जब कभी भी शिवलिंग का पूजन करने जाएं या आपके घर में शिव जी का पूजन अभिषेक या किसी भी तरीके की पूजा हो और पंडित जी आपको भस्म लाने के लिए कहें तो ये बेल के फल का गूदे का जो भस्म है, अगर आप इसको चढ़ाते हैं तो आपको मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। ऐसा हमको पुराणों में देखने के लिए मिलता है। आशा करते हैं कि हमारे द्वारा यह बताई गई जानकारी आपको अवश्य पसंद आई होगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।
हमारे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब करना ना भूलें।